जय हिंद। आप सभी ने सुना है और आज तक यही पढ़ा है कि इतिहास को जो है हम तीन भागों में बांटते हैं। कितने भागों में बांटते हैं? तीन भागों में बांटते हैं। कौन कौन सा? सबसे पहले बांटते हैं हम इतिहास को प्राचीन इतिहास में। दूसरा जो बांटते हैं वो हम बांटते हैं मध्यकालीन, और जो तीसरा हम बांटते हैं वो बांटते हैं इतिहास को हमें आधुनिक इतिहास में। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हम इतिहास को जो है केवल तीन भागों में ही क्यों बांटते हैं? क्यों इतिहासकारों ने ये समझा कि इतिहास को जो है तीन भागों में ही बांटना चाहिए? जैसा कि आप सभी को पता है कि जो हमारा प्राचीन इतिहास है वो किससे संबंधित माना जाता है? वो संबंधित माना जाता है हिंदुओं से। जो मध्यकालीन इतिहास है हमारा वो किन से संबंधित माना जाता है? वो संबंधित माना जाता है मुस्लिमों से। और जो आधुनिक इतिहास है वो किससे संबंधित माना जाता है? वो अंग्रेज़ों से जो है संबंधित माना जाता है। लेकिन अब बात करेंगे कि केवल तीन भागों में ही क्यों बांटा गया इतिहास को। एक व्यक्ति थे ब्रिटिश के, जिनका नाम क्या था? जेम्स मिल। क्या नाम था? जेम्स मिल। ये ब्रिटिश के एक व्यक्ति थे और इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, जिस पुस्तक का नाम क्या था? The history of British India. क्या नाम था? The history of British India. तो जेम्स मिल ने किताब लिखी थी the history of British India, जिसका मतलब है ब्रिटिश भारत का इतिहास। ब्रिटिश भारत का इतिहास नामक जो किताब लिखी थी वो लिखी थी जेम्स मिल ने। अब जेम्स मिल ने क्या किया था कि इस पुस्तक में जो भारतीय साम्राज्य था, जो भारतीय साम्राज्य था इसको जो है समझने के लिए क्या किया था, केवल एक भाग में न बांटकर इसको तीन भाग में बांटा था। किसको? भारतीय साम्राज्य को। जो पहला था वो बांटा था इन्होंने हिंदू साम्राज्य में। भारतीय साम्राज्य को जेम्स मिल ने पहले किस भाग में बांटा था? हिंदू साम्राज्य में। दूसरे जो भाग में बांटा था इस पुस्तक में जेम्स मिल ने वो बांटा था मुस्लिम साम्राज्य में। किस भाग में बांटा था? मुस्लिम साम्राज्य। और उसके बाद जो तीसरा भाग था इस पुस्तक का भारतीय साम्राज्य का, वो था अंग्रेजी साम्राज्य। अंग्रेजी साम्राज्य।
तो जेम्स मिल ने भारतीय साम्राज्य को तीन भागों में बांटा, हिंदू साम्राज्य, मुस्लिम साम्राज्य और अंग्रेजी साम्राज्य। इसी पुस्तक के आधार पर जब इतिहासकारों ने इतिहास को जो है इकट्ठा किया था तो उन्होंने इतिहास को केवल एक भाग में न बांटकर, क्योंकि इतिहासकारों के सामने यह समस्या थी कि इतिहास को जो है वो केवल एक सीधा जो है एक भाग में नहीं बांट सकते, वो बोरिंग भी लगता है और देखने में अच्छा भी नहीं लगता। तो इसी पुस्तक के आधार पर उन्होंने ये निष्कर्ष निकाला इतिहासकारों ने कि हम जो है इतिहास को तीन भागों में बांटेंगे। और वो कौन-कौन से थे? सबसे पहले जो है उन्होंने प्राचीन भारत, प्राचीन इतिहास को जो है अपना पहला भाग बनाया। और जो इसकी अवधि चुनी गई थी प्राचीन इतिहास की, वो थी 2500 बीसी से 712 एडी। बीसी क्या होती है, एडी क्या होती है, आप सभी को पता होगा कि, कि जो ईसा मसीह है, ईसा मसीह है, ईसा मसीह के जन्म से पहले का जो समय होता है उसको हम कहते हैं बीसी, ठीक है जी। और जो ईसा मसीह के बाद का जो समय है उसको हम क्या कहते हैं, एडी। तो प्राचीन इतिहास की जो अवधि मानी गई थी वो क्या मानी गई थी, 2500 बीसी से 712 एडी। उसके बाद जो दूसरा भाग है उन्होंने बांटा था प्राचीन इतिहास का, सॉरी भारतीय साम्राज्य का, वो बांटा था उन्होंने मध्यकालीन इतिहास में। जो मध्यकालीन इतिहास है, जो मध्यकालीन भारत है, उसकी अवधि उन्होंने ली थी 712 एडी से अठारह सौ सत्तावन एडी। मध्यकालीन इतिहास की क्या थी अवधि, 712 एडी से अठारह सौ सत्तावन एडी। उसके बाद जो नंबर तीन भाग बांटा था इतिहास का वो था आधुनिक इतिहास, आधुनिक भारत, और इसकी जो अवधि थी वो थी अठारह सौ सत्तावन एडी से उन्नीस सौ सैंतालीस एडी, ठीक है। ये तीन भाग इतिहासकारों ने प्राचीन इतिहास को बांटा था। तो प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास, आधुनिक इतिहास में इतिहास को जो है इन तीन भागों में बांटा गया था। क्यों बांटा गया था? क्योंकि इतिहासकारों के सामने यह समस्या थी कि इतिहास को कैसे प्रस्तुत किया जाए। जेम्स मिल ने पुस्तक लिखी the history of British India, British Bharat का इतिहास। इसमें जो है भारतीय साम्राज्य को तीन भागों में बांटा गया था, हिंदू साम्राज्य, मुस्लिम साम्राज्य और अंग्रेजी साम्राज्य। इसी पुस्तक के आधार पर जो इतिहासकार हैं उन्होंने इतिहास को इकट्ठा किया और इस पुस्तक को देखकर उन्होंने इतिहास को तीन भागों में बांट दिया, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास। प्राचीन इतिहास की जो अवधि मानी गई थी वो 2500 बीसी से 712 एडी।
बीसी और एडी का मतलब होता है कि जो ईसा मसीह हैं उसके जन्म के पहले के समय को बीसी में और ईसा मसीह के जन्म के बाद का जो समय होता है उसको एडी में लिखा जाता है। दूसरा जो भाग था मध्यकालीन भारत 712 एडी से अठारह सौ सत्तावन एडी। जो तीसरा भाग था आधुनिक भारत, आधुनिक इतिहास अठारह सौ सत्तावन एडी से उन्नीस सौ सैंतालीस एडी। तो ये थी छोटी सी जानकारी कि प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास को जो है इतिहास के तीन भाग हैं, ये क्यों चुने गए थे। तो उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जुड़े रहिएगा और ऐसे नई अपडेट के लिए। Thanks for watching and keep supporting. जय हिंद।